नमस्कार, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि छह रस जो कहे गए हैं, छह टाइप के टेस्ट हैं हमारे यहाँ, उनका ज्योतिष में किन भावों से, किन ग्रहों से रिलेशन है और फिर आयुर्वेद से इनका क्या रिलेशन है, तो इनके बारे में बात करेंगे। पहले जान लेते हैं कि ये छः टेस्ट हैं कौन से। तो पहला टेस्ट होता है साल्ट या लवण, नमक। दूसरा है सौर, खट्टा, अम्ल कह देते हैं इसको। तीसरा है स्वीट या मधुर, मीठा। चौथा है एस्ट्रिंजेंट या कषाय या कसैला कह देते हैं। पांचवा है बिटर, कटु या कड़वा। और छठा है पंजेंट, तिक्त या तीखा, चरपरा भी कह देते हैं इसको। तो इस तरह साल्ट तो सिंपल नमक है, इसे आप समझ जाओगे। सौर जिस तरह खट्टा नींबू है, माल्टा है, मौसम्बी है, तो ये सौर टेस्ट है। स्वीट में जिस तरह केला है या चीकू है, शरीफा है, तो ये स्वीट टेस्ट है। फिर एस्ट्रिंजेंट, कसैला, जिस तरह बैंगन या जामुन, ये कसैले टेस्ट वाली हैं। या सिंपल आप चाय उबाल लेते हो, बस कुछ नहीं डालते उसमें, तो वो एस्ट्रिंजेंट टेस्ट है। बिटर, कटु, कड़वा यानी जिस तरह करेला, नीम। और छठा पंजेंट टेस्ट, तिक्त, तीखा या चरपरा, वो है मिर्ची का। तो आयुर्वेद में पहले समझते हैं, इन सब का पंच महाभूतों से बहुत गहरा संबंध है। हर एक टेस्ट दो दो पंच महाभूतों से मिलके बना है। तो पहला क्या है, साल्ट, लवण। तो साल्ट जो है, लवण, वो जल तत्व और अग्नि तत्व का मिश्रण है। फिर सौर टेस्ट है जो अम्ल जिसे कहते हैं, वो पृथ्वी तत्व और अग्नि तत्व का मिश्रण है। मधुर जो टेस्ट है वो पृथ्वी तत्व और जल तत्व का मिश्रण है। तो ये हो गया साल्ट, सौर, स्वीट, तीन टेस्ट ये हो गए। अब आइए चौथा है एस्ट्रिंजेंट, कषाय, कसैला, तो वो वायु तत्व और पृथ्वी तत्व का मिक्सचर है। फिर पंजेंट या तिक्त है, जो तीखा है, वो वायु तत्व और अग्नि तत्व का मिश्रण है। और छठा है बिटर, बिटर है वायु तत्व और स्पेस एलिमेंट, आकाश तत्व का मिश्रण। तो इस तरह से दो दो तत्वों को मिला के ये छह टेस्ट बनते हैं। आयुर्वेद में इसके बाद ये डिसाइड किया जाता है व्यक्ति की प्रकृति पहले तो, कि वो वात प्रकृति का है, पित्त का है या कफ का है। और हर प्रकृति वालों के लिए इन छः टेस्ट में से तीन टेस्ट उसके लिए हेल्पफुल होते हैं और तीन उसके लिए ख़राब होते हैं।
तो इस तरह डिसाइड किया जाता है कि वो किन महाभूतों को स्ट्रॉन्ग करे, किन को निर्बल करे। ये अब जो टेस्ट हैं आपको मैंने बताए, इनका बहुत गहरा रिलेशन ज्योतिष में भी है। ज्योतिष में जिस तरह दूसरे भाव से हम देखते हैं खान पान, व्यक्ति का टेस्ट क्या होगा, क्या चीज़ें उसको अच्छी लगेंगी, क्या वो खाना चाहता होगा। तो दूसरे भाव पर अगर सूर्य का प्रभाव हो, सूर्य वहाँ बैठा हो, वहाँ का स्वामी होकर बैठा हो, और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो गया, उसको देखता हो दूसरे भाव को, तो इस तरह से। तो सूर्य का टेस्ट है कटु, कड़वा, तो उसे वो वाला टेस्ट अच्छा लगेगा। फिर चंद्रमा का टेस्ट होता है लवण, नमक, नमकीन नहीं जो ये हल्दीराम की नमकीन खाते हैं वो वाली नहीं, नमक, केवल नमक। फिर मंगल का टेस्ट होता है तीखा चरपरा, मिर्ची, तो ऐसे आदमी को मिर्ची ज़रूर चाहिए, जिस तरह हरी मिर्च खाने का वो आदि हो सकता है जब दूसरे भाव पे मंगल का प्रभाव होगा तो। बुध का मिक्स टेस्ट होता है, बुध का नंबर भी पाँच है, आप देखो चार नंबर उसके ऊपर, चार नीचे। इस तरह ज्योतिष में बुध जिसके साथ बैठता है वैसा हो जाता है। तो बुध का कोई स्पेशल टेस्ट नहीं है, मिक्स्ड टेस्ट है उसका, मिश्रित। उसके बाद आइए बृहस्पति का टेस्ट, बृहस्पति का मधुर टेस्ट है, मीठा। बृहस्पति के बाद शुक्र आइए, शुक्र का टेस्ट है खट्टा, सौर। और फिर है शनि, शनि का है एस्ट्रिंजेंट, कषाय, कसैला। तो इस तरह से छह ग्रहों के एक एक टेस्ट हैं। बुध का मैंने बताया मिश्रित है, राहु केतु का कोई टेस्ट नहीं होता, वो सड़ी हुई चीज़ों के कारक होते हैं तो उनका कोई टेस्ट नहीं है, ठीक है। तो जिस भी ग्रह का आपके दूसरे भाव पर प्रभाव है बहुत गहरा, या फिर शुक्र को भी टेस्ट सेंस का कारक माना जाता है, तो शुक्र जहां भी बैठा उससे दूसरा भाव देखो, कारकात न्याय इसको कहते हैं। जो भी जिस बात का कारक है उससे वो वाला भाव देखिए। जिस तरह लगन से दूसरा भाव देखते हैं खाने पीने के लिए, तो शुक्र से दूसरा भाव देखेंगे खाने पीने के लिए, वहाँ कौन सा ग्रह बैठा है, और इस तरह लगन से कौन सा दूसरे भाव में बैठा है। इस तरह चंद्र लगन बनाएंगे तो चंद्रमा से दूसरे में कौन सा बैठा है, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा आपका प्रोमिनेंट टेस्ट क्या है। इस सबको हम आगे यूज़ करने वाले हैं आयुर्वेद से रिलेटेड, जब हम और वीडियोज़ बनाएंगे उनमें हम सब ये यूज़ करेंगे। एक दोहा मिलता है, उसमें कहा है मधुर वचन है औषधि, कटुक वचन है तीर, श्रवण द्वार से संचरै सालय सकल शरीर। मधुर वचन, मीठा बोलते हैं किसी को आप, बोलना खाना तो दूर की बात है, अब केवल बोलना, मुंह से बोला भी तो जाता है ना, खाया भी जाता है, बोला भी जाता है। तो मीठा मीठा अगर किसी को बोलते हैं वो औषधि का काम करता है। और वो वचन सुनते कैसे हैं? कान से। कान का कारक कौन है? जुपिटर। फिर से देखो मज़ेदार चीज़ देखिए, कान का कारक श्रवण इंद्रिय है जो हमारी, उसका कारक भी गुरु है, और मीठा बोलने का कारक भी गुरु है। तो मधुर वचन औषधि के समान है और कड़वे वचन जो है वो तीर की तरह काम करते हैं।
तीर जो मधुर वचन है, मीठे मीठे अच्छा बोलते हैं, तो उसका कारक मेन तो गुरु है, लेकिन शुक्र और अच्छा बुध है, अगर शुभ है बुध उस कुंडली में, चंद्रमा स्ट्रांग है, तो उनसे भी मधुर वचन लिए जा सकते हैं। और इस तरह कड़वे वचन कैसे लेंगे? कड़वे वचन शनि से, शनि से रिलेटेड ले सकते हैं इसको, राहु केतु से रिलेटेड ले सकते हैं, या अशुभ मंगल से भी रिलेट कर देते हैं। तो कड़वे वचन, खासकर तीखे वचन की बात है यहाँ पर, तीखा बोलते हैं अगर किसी को तो वो मंगल से रिलेटेड है, गुस्से में बोलते हैं मंगल से रिलेटेड है, गाली गलौज करते हैं तो राहु केतु से रिलेटेड है वो। श्रवण द्वार से संचरित, कानों से हम सुनते हैं, <clears throat> मधुर वचन हो या कड़वे वचन हो, वो सब कानों से सुनते हैं, लेकिन पूरे शरीर को पीड़ित करते हैं वो, या पूरे शरीर को अच्छा अच्छा फील होता है अगर अच्छे वचन है तो, मधुर वचन है तो। तो इसका मतलब क्या है, कानों का रिलेशन भी भोजन से है। जो हम सुन रहे हैं वो भी एक किस्म का भोजन है, वो भी एक किस्म की औषधि है, या वो भी एक किस्म का विष है। तो ये दोनों इंटर रिलेटेड चीज़ हैं। जिस तरह नेचुरोपैथी कहती है पूरा शरीर एक है, सारे रोग एक हैं, उनकी दवाई भी एक है। तो इस तरह से तो यहाँ पर रिलेशन क्या है, वचनों का रिलेशन किससे है? दूसरे और तीसरे भाव से। दूसरे से बोलते हैं, तीसरे से सुनते हैं, और जब आप सुनते हो तो फिर बोलते भी हैं। तो वचन, शुभ वचन, मधुर वचन से जनरली रिलेटेड कौन से ग्रह हैं? सबसे बढ़िया गुरु, फिर शुक्र क्या है, लच्छेदार वाणी, बहुत सुंदर सुघड़, और बुध सम है। बुध जिस ग्रह के साथ बैठा होगा वैसा ही प्रभाव उसमें आ जाएगा। तो गुरु के साथ बैठेगा गुरु का प्रभाव आ जाएगा, शुक्र के साथ बैठेगा तो शुक्र का प्रभाव आ जाएगा। रहीम ने तो यहाँ तक कहा है, खीरा सिर ते काट के मलियत नमक लगाए, रहमन कड़वे मुखन को चाहिए तो यही सजाए। उन्होंने तो ये तक कहा है कि कड़वे मुख वाले को सिर काट देते हैं ना जिस तरह खीरे का, ऐसे सजा मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर अशुभों का प्रभाव है तो वो कड़वे मुख वाले होंगे। ना केवल सुनना बोलना दोनों इंटर रिलेटेड हैं। तो जो कानों से सुनते हैं उसका बहुत गहरा असर आता है हम पर, और फिर वो मुख के द्वारा निकलता है। तो इस सब जानकारी को हम अगली वीडियोज़ में भी यूज़ करेंगे। धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहें।